असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज हम जियोग्राफी के सेकंड चैप्टर का सेकंड नांग क्वेस्टन करेंगे स्टूडेंट्स इसका सेकंड नांग क्वेस्टन देखें इसको आज हम पढ़ेंगे स्टूडेंट्स बुक पार पेई निबर 16 से 20 तक इसका जवाब वह मजूद है लेकिन वह चुके बकाइदा इसका कोई टॉपिक मजूद नहीं था तो मैंने शॉर्ट करके इसका अंसर लिखा है वह अपने नोट पी करना लिखना भी है और समयना भी है यह स्टार्ट करते हैं यह दिखें इसका यहां से स्टार्ट होगा इसका पहला पॉइंट है वेन वाटर एंटर्स इंदा जाइंट्स चूके यह क्वेस्टन हम पाड़ रही है कि वो जो रॉक्स Zel प्रेकेज रिजन की वेज़ाएं तोटी है कि पहले र्यजन तोटाँ त्लिय Очень कि रिज़व राड़े और समया प्रिज्व कषेंड़ा जेवें इन दस शेटरिंग का फ्राउक्स शेटरिंग का मतलब होता है बेतर तॉट्टीब अुझे बेतर त्री फोक या हत्म हो जाना त्बाए हो जाना यागनि उसके नतीजे में जो में वह। चटाने बेतर तीब होकर हतम हो जाती है यह तूट जाती है नमबर टू पॉइंट वैन दरूट साफ ट्रीज रूट सोती है जड़ें जब चटानों पर जो दरहत होते हैं उनकी जड़ें हैं एंड बुशिस और उनकी एंड बुशिस और शाहीं रीच तक रैक्स जाइंट जाइंट ऑफ रॉक्स चटानों की दराडों और जाइंट तक पहुंचते हैं क्या पहुंचते हैं दरुटों की रूट सेंड विशिस दरुटों की जड़ें और उसकी शाहें जब चटानों की क्रैक्स और होल्स तक पहुंचते हैं रॉक्स फेस अन्बियरेबल फो पर बाइदे ग्रोथ यानि दर्फतों की बात हो रही है कि दर्फतों जब भड़ते हैं तो उनकी जड़ों के बंढ़ने के वजय से और उनकी शाहों के बंढ़ने के वजय से जो रॉक्स पर जो अन्वियरेबल फोर्स पैदा होता है As a result, उसके नतीजे में rocks break down into small fragments तो जो उसके नतीजे में चटाने जो हैं वो breakdown तूट जाती हैं किसमें small छोटी-छोटी fragment चुकडों में तूट कर तक्सीम हो जाती है Third part, third point is का different kinds of animals बहुत सी किसमों के जानवर, like जैसे के rats, चुहे, rabbit, insects, ants and termites हरगोश, हश्राथ, चून्टियां और धीमक, make holes in the rocks चिटानों में सुराह बनाते हैं by this process इस अमल के नतीजे में rocks get weakened, चिटाने कमजोर हो जाती है and break down और तूट जाती है Fourth, इसके reason है, rocks के breakage का, वो क्या है During mining, the mining के दूरान, mining को जोता है कानकनी होना कानकनी क्या होता है, यानि के पहाड़ों को काट कर उसमें से मादनियत वगरा निकाननी, जैसे के नमक की कान हो गया, कोईले की कान हो गई तो उस दुरान पहाड़ों को काटने के दुरान कर जो अमल होता है rocks, चिटाने जो होती है, are broken, तूट जाती है और लास्ट पॉइंट इसका, human make artificial products, इनसान artificial products, यानि मसनुई products बनाते हैं, it causes इसके नतीजे में environmental pollution, महुलियाती अलूदी पैदा होती है, which later result in acid rain, जो के बाद में इसके नतीजे में तिजाबी बारश का बाइस पनते हैं, due to which rocks get weakened, जिसके नतीजे में जो चिटाने हैं, वो कमजोर हो जाती हैं, students, याज आज आपका सबक है, इसको आपने अपिस पर लिखना भी है, और आपने इसको याद भी करना है, अल्ला हाफिस